कौर्यों में आप सुन रहे हैं मुझे यानि सुमन रावत को एक बाफिर से हासिर हूँ लेकर रेलवे स्टेशन की कुर्ची जिसे लिखा है गुलशेर एहमद ने पेश इस कहानी संग्रे से रिया और रेहान दोनों ही अलग शहर के थे इस शहर में रियान दो साल से रह रहा था और रिया अभी अभी आई थी दोनों का मिलना कोई चमतकार नहीं था रिया उसी कॉलिश की नई छात्रा थी जिस कॉलिश में रियान दो साल से पढ़ रहा था दोनों बहुत आसानी से और बहुत आम सी जिन्दगी गुजर बसर कर रहे थे जैसे कि हर चात्र चात्राओं की गुजरती है जिनके बहुत से सपने होते हैं और उन सपनों को पूरा करने का जुनूर रियान और रिया की पहले मुलाखाद जूनियर्स वेलकम पाटी में हुई जहां रिया को ये पता चला कि रियान उसे कॉलिज के पहले दिन से जानता है उसने रिया को बताया कि जब वो पहले दिन कॉलिज में अपनी क्लासरूम को ढून रही थी और इसके लिए वो बहुत परिशान थी तब उसने अपनी क्लास के बारे में रिहान से ही पूछा था चुंकि रिया बहुत परेशान थी तो अपनी किताबों को संभालते वे आगे बढ़ गई रिया ने ऐसे बरताफ किया जैसे वो पहुशर मिन्दा है और इस बात के लिए सौरी भी कहा यहां से दोनों की दोस्ती शुरू हुई रिया को जब भी कोई कामा पढ़ता या जरुवत होती तो वो रियान से मिलने लगी ऐसे दोस्ती गहरी होती गई हर किसी को जब वो शहर बदलता है उसे एक ऐसे वेक्ती की जरुवत पढ़ती है जो शहर के बारे में अधिक जानता हो शेहर नया था, शेहर के लोग नए थे, रिया के लिए सब कुछ नया था, जहां उसे एक दोस्त मिल गया, जो हर समय हर जरुवत पर मौझूत रहता रिहान बहुत जिम्मदारी से रिया के हर काम में हाथ बटाता था, जिस से रिया को बहूत अधिक भरोसा होने लगा था क्लासेज रोज रोज लगने लगी और नए नए दोस्त बनते गए मुझे याद है जब मैं और रिया पहली बार मिले और हमारी दोस्ती शुरूरी थी तो कॉलिज का तीसरा दिन था कक्षा में एक कारिक्रम होने वाला था और प्रॉफेसर ने मुझे ये जिम्मेदारी दी थी कि मैं उन बच्चों के नाम का विवरन उन्हें दू जो इस कारिक्रम में हिस्सा बनना चाहते हैं तबरिया से मुरखात हुई थी क्लास खत्ब होने के बाद वो मेरे पास आई हाई उसने मुझसे कहा हाई उसे जवाब देते वे चात्रों के विवरन बनाने में लगा रहा उसे देखी नहीं पाया जिसके थोड़ी देर बाद फिर से और थोड़ी लंबी वाली हाई कहा हाई तब मैंने अपना सिर उपर किया देखा एक खुबसूरत साथ चमकता मुस्कुराता लड़की का चहरा हाई बाए वाली हाथ हिलाते वे मुझसे मुझसे मुखातिब है हाई माफी चाहूं का थोड़ा वैस था मैं खड़ा हुआ उससे हाथ मिलाते वे माफी मांगे उसने इंग्लिश में अपनी बात रखी ओओ ओके नॉट अपना नाम बताते वे उसे बैठने को कहा और हम दोनों बात करते वे उसे विवरन को बनाने में लग गए इसी तरह हमारी दोस्ती की शुरुआत हुई और आज भी हम अच्छे दोस्त है शायद उस नए शहर में हमेशा रिया को कोई भी साहता करने के लिए उसको सुनने के लिए किसी भी समय रिहान मौजूद रहता था ये और बात है कि क्लासिस के कुछ साथ लगतियों को ये बात हजब नहीं होती थी कि लिया सीनियर के साथ यू इतना खुलती मिलती है और इस बात पर एक दो बार जड़ब भी हो चुकी थी असल में नए साल के बच्चों को जो अभी अभी कॉलिज में दाखिल लिये थी उन्हें लगता है कि उनकी क्लासिस के और रिया को भरोसा हो गया था कि रिहान वही शक्स है रिहान भी शायद कहीं न कहीं उसे पसंद करता था या इनकी दोस्ती ऐसे ही हो गई थी कि दोनों एक दूसरे से आशा और उमीद करने लगे थी रिया कुछ भी रिहान से कहती तो पूरे आसार और उमीद से कहती और उ कि ये बात या काम पूरा हो जाएगा प्रेम की जड़ विश्वास ही होता है दोनों को एक दूसरे पर पूरा विश्वास होने लगा था दोनों को प्रेम होने लगा था जब दोनों प्रेमी प्रेम करने लगते हैं तो समाज के सारी खद वा खदूद ऐसे तोड़ देते हैं जैसे एक पंची का बच्चा अंडा तोड का बहार आ जाता है सिर्फ विश्वास पर। रिहान के तरफ से रिया की किसी भी बात या काम के लिए ना कहने की कोई गुंजाईशी नहीं रहती और कहीं होती तो पूरी जान लगा कर उसकी बात को पूरा कर देता। दोनों के दिलों में प्रेम की खिचिडी पक रही थी। रिहान थोड़ा कंफ्यूस्ड था लेकिन रिया को पूरा भरोसा था कि उसे प्यार सा कुछ हो गया है। और यदि उसने रिहान से ये बताया तो रिहान इंकार नहीं करेगा। उसे पूरा भरोसा था कि रिहान के दिल में भी उसके लिए कोई प्यार के चिंगारी जल रही है ये आशा, उमीद और भरोसा जैसे शब्द भी अजीब होते हैं ये सारे शब्द दूसों के वक्तित्व से जुड़े होते हैं और हमें रखता है ये सारे शब्द हमारे वक्तित्व के हैं किसी भी वक्ति के जीवन में खुशी का मंत्र ये भी हो सकता है कि वो इन शब्दों को जाने ही नहीं माने यदि कोई वक्ति, आशा, उमीद और भरोसा जैसे शब्दों से अपना रिष्टा ही नहीं रखे उसने कुछ लंबी सासे भरी और अपने फोन पर रियान का नमबर डाइल किया जैसे फोन की घंटी बजने से पहले आवाजे आती है फोन में ठीक वैसे ही रिया की धड़कन की आवाज और तेजी से बढ़ने लगी जब फोन में रिंग बजने लगा तब तो उसने फोन बिस् गई और अपने शरीक को हिलने नहीं दिया उसके हाथ एक जगा स्थिर नहीं थे फोन की घंटी रुकी और उधर से आवाज आई हेलो यह उसी लड़के के आवाज थी जिससे रिया रोज ही बाते किया करती थी और उसके साथ कई बार बाहर भी जा चुकी थी लेकिन इस समय हाला तो और थे उसने खुद को संभाला और बाते शुरू की कुछ समय तक बात करने के बाद रिया ने एक लंबी सांस भरी और कहा आप मुझे अच्छे लगते हैं मुझे लगता है अब आपको भी ये मान लेना चाहिए रियान के अवास लड़कडाई क्या और कुछ देर दोनों तरफ खामोशी रही फिर रियान ने ही बात को आगे बढ़ाया और एक हलकी आवास में कहा हेलो क्या हुआ रियान के अवास अभी भी लड़कडा रही थी उसने लड़कडाती आवास से कहा कि वो इसके बारे में कल बात करेगा और फोन बंद कर दिया रिया उसकी ब क्या प्रेम बिना बोले नहीं बताया जा सकता प्रेम से तो लोग जुड़ते हैं प्रेम तो सत्यता की पहचान है प्रेम तो बस प्रेम है इन तीन महीनों में रिया रिहान के बारे में बहुत कुछ जानती थी वो जानती थी कि उसको रिष्टे के लिए सोचने का समय चाहिए रिया को ऐसे भी लगता था कि शायद वो ऐसी बात पहली बार सुना तो घबरा गया हो इसके बाद रिया ने फोन लगाया और सारी बातें मुझे बताई इसके दो दिनों के बाद रिया ने रिया को फोन लगाया रियान बहुत खुश था उसने पूछा आज दिनर पर चले और इसके बात सुनकर रिया तो उचल गई लेकिन थोड़ा सा खुद को संभालते वे कुछ भी जाहिर ना करते वे बहुत सहज हो कर कहा ठीक है लेकिन अभी नहीं मैं बताऊंगी अब इनका प्रेम अधिकारिक था रिया नहीं ये कहकर फोन बंद कर दिया और वो अब बात में बात करेगी उसने जैसे फोन बंद किया मानो वो उड़ रही हो और पांच मिनट बात कमरा कमरा नहीं एक कबार खाना या कच्रा घर था क्योंकि वो कमरे में मौझूद हर वस्तू से खेल रही थी और सारे सामान अपनी जगा बदल चुके थे ये और बात थी कि वो कमरा ठीक करते हुए खुद पर गुसा कर रही थी कि उसने कमरे के इतनी बुरी हालत कर दी जब तक रिया और रिहान ने रिष्टा अधिकारिक नहीं किया था उसने कभी रिहान के हाथों में अपना हाथ नहीं डाला था वो बहुत खुश थी कि अब रिहान के हाथों में हाथ डाल कर ये शहर फिर से देखना जहत पैजे वो बहुत खुश थी कि अब रिहान के हाथों में हाथ डाल कर ये शहर फिर से देखेगी लेकिन अभी तक ये अधिकारिक रिष्टा अनधिकारिक ही था रिहान को कोई ना कोई काम होता था या क्लासिस होती थी जिससे वो रिया से मिल ही नहीं पा रहा था लेकिन रिया टेकनोलोजी का हमीशा शुक्र गुजार रहेगी क्योंकि इन दिनों में टेकनोलोजी नहीं दोनों को जोड़ी रखा दोनों ने जब अपने रिष्टे को अधिकारिक किया उसके तेरा दिनों के बाद ये पहली बार मिले रिहान का फोन आया और दोनों शहर घूमने निकले रिहान ने रिया से जब घूमने जाने के लिए पूछा तो रिया ऐसे तैयार हो गई जैसे वो इसी बात के इंतजार में थी और हाँ वो इसी बात के इंतजार में थी ये प्यार भी अजीब शब्द है जो अधूरा है लेकिन इस शब्द से जुड़ने वाले पूरे हो जाते हैं रिया और रिहान भी इस शब्द से जुड़के पूरे हो गए थे क्या खुबसूरत दिन था जब दोनों निकले रियान निर्या को एक जगा पर मिलने को कहा फिर दोनों वहां से शहर की बड़ी जील की तरफ गए बारिश अभी अभी बंद हुई थी और बादल अभी भी आजमान पचाए हुए थे सारे पेड़ पौधे बहुत खुबसूरत नजर आ रहे थे आज तो हर पेड़ पौधा अधिक खरा दिख रहा था बारिश की कुछ बुने पेड़ की पत्यों पर रुक गई थी और धीरे धीरे नीचे टपक रही थी इस समय किसी पेड़ की रीचे बैट जाओ तो ऐसा लगे जैसे बारिश अभी खत्म ही नहीं हुई है और अभी धीरे धीरे हो रही है दोनों जील के खिनारे पेच दोनों जील के किनारे बने एक खुबसूरत से पार्क में पहुँचे वहाँ पहले से कुछ लोग मौचूद थे लेकिन इतने नहीं कि पार्क भरा भरा लगे दोनों पार्क में आगे बड़े ये रास्ता बहुत सुकून भरा था और दोनों का साथ होना भी दोनों के लिए एक सुकून था सुरज डूबने ही वाला था ठंडी हवाई चल रही थी इस पार्क के बाद जहां तक नजर जाती जील ही जील नजर आती और आकिर में ऐसा मालूम होता कि मानो सुरज इसी जील में डूब रहा हो रिहान खुश था लेकिन थोड़ा खामोश था अपने एक हाथ को जेब में डाले और दूसरे में अपने फोन का कैमरा खोले चहरे पर एक मुसकान के साथ चल रहा था और या उसे थोड़ी सी आगे पंच्छीों की तरह उड़ती नसर आ रही थी वो अपने खुशी को जी रही थी उसके पैर जमीन पर नहीं टिक रहे थी वो ऐसा पहली बार महसूस कर रही थी जील के पानी के उपर कुछ पंच्छी उड़ रहे थे जो मौसम को और भी खुश्णुमा बना रहे थे और जील के किनारे पंच्छों के साथ रिया भी पंच्छी बनी हुई थी सूरज डूबने वाला था कि फिर बादल आ गए और हलकी हलकी बारिश आ गई फिसूरज कब डूबा किसी को पता नहीं चला क्योंकि उसके बाद अंधिरा चा गया जब बारिश शुरू हुई तब रिहान पार्क में ही किनारी पंबने एक छोटी से शेट की तरफ भागते वे रिया को भी आने को कह रहा था नहीं हम बारिश में भीगते हैं कितना अच्छा लगेगा रिया ने कहा रियान रुख गया बच रियान रुख गया उसने मना किया लेकिन रियान ने थोड़ा सा रोने वाली शक बना कर कहा रुखते हैं कितना अच्छा मौसम है बारिश में थोड़ी तेर फीकते हैं तब रियान रिया के बिलकुल करीब आ गया बिलकुल उसके सामने खड़ा होकर अपनी खतेलियों को फैला कर रिया के सिर के उपड़ डाल दिया जिससे बारिश की बुंदे उसकी खतेलियों पर ही रुखने लगी बारिश में भीगोगी तो तुम्हारी तब्यत खराब हो जाएगी रिया कुछ ना बोली चूंकि रिया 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 से थोड़ी चोटी थी और उसे रिया से नजरे मिलाने में अपनी नजरे उठानी पड़ रही थी इस बारिश के वज़ा से पार्क खाली हो गया था और दोनों एक बात के जवाब के लिए एक दूसरे की आँखों में देखने लगे इस मौसम का सर दोनों पर ऐसा हुआ कि रिया रिया के लिए च्छाते की तरह थी वो रिया के गालों पर आ गए रिया के होंट रिहान के होंटों तक पहुँच गए दोनों ने एक दूसरे को चूमा और अलग हट गए दोनों एक दूसरे के बराबर चलने लगे कुछ दूर दस कदम चलने के बाद उस हलकी बारिश में फिर से एक दूसरे को चूमने लगे सूरज ढल चुका था बादल गरच रहे थे और प्रेम बरस रहा था रिया का वक्तित्व प्रेणना दायक है कम से कम मेरे लिए तो क्योंकि उसके वक्तित्व से मैंने हमेशा ही कुछ ना कुछ सीखा है वो शीतल शब्द की तरह शीतल है लेकिन हर रोज उसके किरदान ने मुझे एक नए इनसान से मिलाया वो कभी एक दरिया के बहते वे पानी की तरह शीतल महसूस होती है तो कभी जरने की पानी की तरह साफ और कभी इसी जरने के गिरते पानी की कोमल और दिलकश अवास की तरह लगती है उसकी नाजुकी कभी एक कॉमल गुलाब की कली की तरह साबित होती है तो कभी वो उसी गुलाब के काटों की तरह चुबती है और उसका चुबना अच्छा लगता है जैसे गुलाब को प्यार करने से इंसान खुद को नहीं रोक सकता वैसे ही उसके किरदार से हर किसी को मुहबत हो सकती है वो किसी के लिए पूरे खोते खुआप की तरह हो सकती है तो कभी किसी के बिखरते खुआप की तरह वो कभी अधूरी है तो कभी उसी पल वो मकमन लगने लगती है उसके सांसों में एक गहराई है तो कभी उसकी हसी में एक खाली पन है एक बोज एक उल्जन दिख जाती है वो प्यार ऐसे बाठती है जैसे उसके पास प्यार का खजाना हो लेकिन कभी उसकी हसी उसके अंदर के प्यार के एक कमी भी दिखा देती है उसकी मासूमियत ऐसी है जैसे एक बे अकल बच्ची हो उसकी आंके ऐसी है जैसे किसी हिरन ने अपनी आखे उसे तोफे में दी हो उसकी बिंदी लगी चहरे से चांद को रश्क आता है जो रिया के करीबी है वो जानते हैं कि वो क्या है और उसका वेक्तित वक कितना अप्रेडना दायक है मेरे जीवन में लड़कियों के प्रती भावनाएं अलग ही थी उनका असर ही नहीं था क्योंकि मेरे रिष्टे कभी लड़कियों के करीब रहे ही नहीं और जहां से हम आते हैं, ओ समाच में एक बात यह थी, बलकी एक बीमारी ये थी, कि एक लड़की और एक लड़के की बीज दोस्ती रही हो सकती, शायद ये सोच मुझ पर भी थोप दी गई थी, हमारे समाज की बिमारी शायद मुझे भी लग गई थी इस सोच और बिमारी से आजाद कराने वाला वेक्तित्व रिया का ही था रिया का वेक्तित्व मेरी जिंदगी में इतना प्रेड़ना दायक रहा कि दुनिया के हर रिष्टे के भावनाओं का मुझे पता चला भावनाएं ऐसी जो सच्ची थी और मैं इससे बेखबर था जब भी मैंने रिया को देखा तब उससे कुछ ना कुछ पाया वो जितनी खुब्सूरत थी उतनी ही दयालू भी उसकी दयालूता ऐसी थी कि वो अपने दोस्तों और प्रिष्टों के लिए खुद को हार सकती थी जो भी उससे जुड़ता तो उसके लिए वो एक पेड़ की जड़ की तरह बन जाती वो जड़े जो जमीन के अंदर होकर पेड़ की बाहर के खुबसूरती बढ़ाती है रिया तो मेरे लिए भी पेड़ की जड़ की तरह बन गई थी मैं अभी तक ऐसी तलाश में था जो मुझे बताए कि असल जीवन क्या है उसने कभी मुझे कोई उब्देश की तरह कुछ भी बाते नहीं बताई और नहीं उसने कभी मुझे अपनी वेक्तिकत बातों में या वेक्तित्व में बदलाव लाने के लिए कहा उसका वेक्तितव ही इतना आकर्षित और चमकीला था कि जो भी उसके साथ जुड़े उसे बदल सकती थी बस उसके वेक्तितव को पहचानने वाला चाहिए मेरी तो ऐसे बन गई थी कि यदि मुझे कहीं कोई परिशानी आती तब ये सोचता कि रिया ऐसी स्थिती में क्या करती और मुझे रास्ते नजर आने लगते वो कितनी खुश थी शायद ये मैं लिखना पाऊं या शायद उसने कभी जाहिर नहीं किया था ये शायद मैं उसकी खुशिया समझ ही नहीं पाया लेकिन उसकी खुशिया जाहिर होती भी कितनी और कैसे ये किसी को भी नहीं पता कभी कभी मैं सोचता हूँ कि दुनिया के वग्यानिकों को खुशी और गमों को मापने के लिए कोई एक मशीन बनानी चाहिए जिसमें एक पेमाना सेट कर दिया जाए और एक व curved को अब इससे अधिक खुश नहीं होना चाहिए और एक दूसरा पेमाना सेट करना चाहिए कि अब इससे अधिक वेक्ट को गम में नहीं डूबना चाहिए ऐसी मशीन से बहुत से रिश्टे बचाय जा सकते हैं और बचाए जा सकते हैं जब इनसान अधिक खुश हो जाता है तो वो अपने आप से बहा जाने लगता है और यही बात गमों में डूबने से भी होती है रिया इतनी खुशती है कि यदि वे नुकसान में भी हो तो उसे फर्क नहीं पड़ता रियान भी खुशता जब पहली बार किसी से प्रेम होता है तब सब कुछ अच्छा लगता है बलकि ऐसा भी होना बहुत मुनासिब है कि कोई एक तमाचा गालों पजड़ दे और प्यार में बड़ा इनसान मुस्कुराता रहे प्यार में पढ़ने का एक और सबसे बड़ा बदलाव ये आता है कि घर का हर आइना प्यारा सा लगता है पाँच आइने लग गए थे और खिड्केों के शीशे जिन्होंने कभी रिया के चहरे नहीं देके दे अब हर रोज प्रेम थोड़ा अलग था आम प्रेमियों के प्रेम से अलाग क्योंकि जब ऐसी स्थिती होती है और प्रेम के शिर्वाति दिन होते हैं तब एक दूसरे से मिलने के लिए दोनों तरफ तडप होती है यहां रिया तो वक्त को उंगलियों पर गिंती रहती थी लेकिन रिहान थोड़ी मुश्किल में था मिलने का समय वो टालता रहता था रिहान रिया से तो मिलना चाहता था लेकिन वक्त से हार जाता था और मिलने का प्रेम आगे बढ़ जाता था लिखना जितना आसान है इतना ही मुश्किल निभाना प्यार में रिया ऐसी डूबी कि वो रिहान से मिलने के लिए वक्त को भी रोक सकती थी पहली मुलाकात के बाद रिया और रिहान दूसरी बार भी मिले लेकिन इन दो मुलाकातों में 20 दिनों का फासला था जब दोनों मिले तो सबसे पहले रिहान निर्ग्या के माथे को चुमा प्रेम आत्मा का मिलन है प्रेम में प्रेमी अपनी प्रेमिका के माथे को चुमता है तब वो उसकी आत्मा को चुम लेता है और जब उसके लबों को चुमता है तब वो अपना विश्वास अपनी प्रेमिका को सौप देता है और अपनी प्रती विश्वास को महसूस करता है रिया ने अपनी आँखे कुछ समय तक बंद ही रखी उसने मुस्कुराते वे आँखे खोली और दोनों शाम गुजारने निकल गए रिया को ये जगा बहुत पसंद थी वो अकसर यहां आती थी लेकिन अभी रिहान के साथ ये जगा उसे स्वर्ग लगने लगा था ये एक कैफे था जो बहुत खुबसूरत था जील के किनारे दो हिस्सों पर बना था ये कैफे कैफे के नीचे के हिस्से में आधी तरफ थोड़ी सजावट के साथ कुर्सिया लगी थी और दूसरे आधे हिस्से में कैफे का रसोई था कैफे के उपर का दूसरा हिस्सा बहुत ही खुबसूरत था क्योंकि इसे खुबसूरती से सजाया गया था कैफे के एक हिस्से में कुछ किताबों के सजावट थी और यहां आने वालों के लिए पढ़ने के लिए फ्री रखा गया था यह सजावट के काम में आ जाती थी और यहां आने वालों के लिए पढ़ने का मौका भी मिल जाता था कुछ लोग तो इस कैफे में चाय पीते और किताब पड़ते वे शाम गुजारने रोज आते थे शाम होते ही जील से आती ठंडी हवाय शरीर में सहरन पैदा करती थी और वही हलकी रंग बिरंगी रोशनी वहां की लगी बेलाओ की पत्यों की खुबसूरती और अधिक बढ़ा जाती थी यहां कुछ पौदी ऐसे लगाए गए थे जिनकी बेलाओ उपर को जाती थी और बहुत से रंग बिरंगे फूल पत्यों के सजावट थी कोई भी जगा को देखता तो यह शब्द जरूर कहता खुबसूरत इस खुबसूरती का हिसाब दोनों थे और जब भी वक्त निकालते तो शाम यहीं गुजारते इन मुलाखातों में एक मुलाखात खास थी जब रिया घर पर अकेली थी और रिया अपने घर पर रिया अकेले पन से डरती थी या यूँ कहे काली राती उससे डराती थी काली रातों की तनहाई से सब डरते हैं लकिन शायद जीवन के सचाई भी यही तनहाई ही है इन काली रातों से बचने के लिए उसने रिहान से बात की रिहान ने उसे उसके घर चले आने को कहा रिया उसके घर चले गई और ये काली रात और भी काली अंधेरी और खामोश गुसरे दोनों खुश थे लेकिन खामोश रात चिलाई थी जमीर रोया था काली रात और भी जादा काली गुसरे थी घर के चिराग बुझ गए थे, हवाई बहुत तेजी से गुसर गई थी, दोनों के कप्रों की सिल्वटे जमीन पर बिखर गई थी, दोनों खामोश थे, दोनों बहुत खुश थे, रात खुश थी, कमरे की हलकी रोशनी खुश थी, कमरे में रखी, कितापे खुश थी, सभी स कि आशामान खुश ते दोनों एक गुद्थे में गुत्थमगुती थे दोनों खुश थे एसी पुनरा कोटातों के लिए दोनों कई लतां कोपह's के से पुख़िन, आशामारी नि Simple में आरी रिविद्धिर comport दे साथ व्य होता भी क्यूं नहीं आज उसकी डिगरी पूरी हो रही थी वो आज graduate हो गया था लेकिन दो लोग खुश नहीं थे एक रिया क्योंकि रिहान और वो अब शायद बिछरने वाले थे और एक मैं क्योंकि रिया दुखी थी रिया दुखी थी तो मैं क्यूं दुखी था मुझे दुखी नहीं होना था रिया कॉलिज में एक तरफ बहुत उदास खड़ी थी कि तबी रिहान आया उसने रिया के माते को चुमा हमेशा के तरह और पूछा कैसी हूँ रिया ने जवाब दिया क्या ये भी बात पूछने वाली है रिया उदास थी लेकिन रियान उससे बात करके उसके चहरे पर मुस्कुरा हट ले आया वो दोनों कैंटीन चले गए रिया मुस्कुरा आई लेकिन उदासी उसके चहरे से नहीं गई वो दास थी, वो दिन भी आया जब रिया रिहान को छोडने स्टेशन गई उसके साथ मैं भी गया रिहान की नौकरी दूसरे शहर में लगी थी तो वो घर के लिए रवाना हो रहा था और फिर कुछ दिनों बाद घर सही उसे नौकरी के लिए रवाना होना था मुझे याद है रिहान ने उसे गले लगाया फिर उसका माथा जूंकर विदा लिया मैं थोड़ी दूर पर ख़ड़ा था उसने मुझे भी हाथ उठा कर खाय कहा जवाब में मैंने एक मुस्कुराहट के साथ अपना हाथ उठा लिया रिया को रोना रहा था वो खूब रोना चाहती थी लेकिन वो रिहान को रोकर विदा नहीं करना चाहती थी दोनों का हाथ छूट रहा था तब रिया ने हलके आवाज में कहा अपना ख्यान रखना जवाब में रिहान बस मुस्कुरा दिया वो गाड़ी में बैठ गया, तब तक मैं रिया के पीछे खड़ा रहा, गाड़ी खुली रियान दर्वासे पर खड़ा होकर हाथ हिला कर बाई कह रहा था, शायद ये लम्हे रिया से बरदाश नहीं हुए, वो पीछे मुड़कर मुझे से लिपट गई, अपना माता मेरे सीन जीप लगा, क्योंकि रियान हमें देख रहा था, और मेरे साथ ये पहली बार हुआ था, गाड़ी जा चुकी थी, लेकिन रिया रो रही थी, रोई जा रही थी, कुछ देर तक मैंने उसे संभाला, और पास में ही मौजूद एक कुरसी पर उसे बिठाया, मनुश्च जब उदास या दुखी होता है, तब उस उदासी और दुख को कम करने का सबसे आसान तरिका रोकर आंसो बहाना होता है, स्थरी कुल कर रो लेती है, लेकिन पुरुष रोना कमजोरी समझता है, रोना कमजोरी नहीं है, मैंने पानी की एक बोतल खरी दी, उसे प किनोलजी की शुक्र गुजार रही। वो हर शौम का उंतजार करने लगी थी उसका दिल अब पढ़ाई में नहीं लगता था। वो शौम का उंतजार करती थी क्यूंकि शौम को ही दोनों की बाते होती। चुक्य रिहान अभी घर पर था तो दोनों की मुश्किल से बहुत कम ह गई बात होती थी लेकिं जब रिहान ने अपने नौकरी शुरू कर दी तब हर शाम रिया उसे फोन लगा दे थी और कभी-कभी वीडियो कॉल से पाते होती अब रिया और रिहान की यही कहानी थी रियान पूरे दिन नौकरी करता और रिया शाम होने का अंतजा एक दिन रिया ने फोन लगाया और रियान फोन पर नहीं आ सका मुझे याद है वो रात मैं पूरी रात नहीं सो सका क्योंकि जब भी वो रियान को फोन लगाती वो फोन नहीं उठाता था तब वो मुझे फोन करती और पूछ ठक गया होगा जिसे घर पहुसते ही सो गया होगा रिया बहुत उदास थी उसे मुझे से कहा मुझे कुछ अच्छा नहीं रख रहा क्या करूँ तुमारे पास आ जों क्या मैंने उसे समझाया देखो अभी बहुत रात हो गया परिशानी की बात नहीं है आराम करो सब ठीक हो जाएगा वो जब अपना फोन देखेगा बात कर लेगा रिया ने उस रात को बड़ी मुश्किल से गुजारी थी सुपह हुई रिया का फोन बजा एक रिंग में उसकी आँख खुल गए और जल्दी से फोन प्रिसीफ कर लिया फोन उठाने के बाद रिया का सबसे पहला सवा जाल था कैसे हो रियान भुद खलके आवास में बोला ठीक रियान ने फिर पूछा क्या बात है कल रात फोन क्यों नहीं उठा रहे थे रियान के अवाज ब़दल गई वो गुसा हो गया उसने कहा क्यों इतना फोन करती हो कुछ बात होगी तबी तो फोन नहीं उठा सका हू यह बात उसने थोड़ी हल्की आवास में कही उसने कहा करता हूं पात और फोन बंद कर दिया रिया उदास थी और बहुत से सवालों से घिरी हुई थी वो कुछ और बाते पूछने ही वाली थी कि फोन कट किया रिया ने थोड़ी उलजनों को सुलजाया और वहीं फोन रखकर फिर सो गई इस तरह दोनों की बाते बहुत कम होने लगी रिया रियान पर इस वचा से जादा दबाफ नहीं दे रही थी क्योंकि ये उसकी नई जॉब थी और नई नौकरी में मुश्किले आती है लेकि जब ऐसा लगतार होने लगा तब उसने रियान के पास जाने का दिल बना लिया रियान ने मुझे फोन लगाया कि वो रियान के पास जाना चाती है मैं उसका टिकट करवा दूँ मैंने कहा हमारे एक्जाम शुरू होने वाली है अभी जाओगी तो तुम्हारे एक्जाम पे परशानी हो जाएगी यदि मैं अभी नहीं गई और रियान से नहीं मिली तो वैसे ही मेरे एक्जाम खराब हो जाएंगे उसने थोड़ी कडवी भाशा की तरह इन शब्दों के साथ मुझे जवाब दिया फिर उसने थोड़ी रोनी वाली आवाज में मुझे कहा मेरे टिकट्स करवा दोना प्लीज मैं उससे मिलकर जल्दी वापस आ जाओंगी मैंने जवाब में कहा ठीक है अगले दिन वो रियान के आफिस के बाहर खड़ी थी उसे रियान को फोन लगाया मैं आफिस में हूँ कहकर रियान फोन रखने ही वाला था कि जल्दी से रियान ने कहा मैं तुम्हारे आफिस के बाहर खड़ी हूँ क्या एक बहुत या अश्री वाली बात पर जवाब देने वाला क्या कहकर रियान फोन बंद करके बाहर आगया प्यार लोगों से क्या क्या करवाता है और रिया प्यार में इतनी दिवाने थी कि वो अपने एक्जाम के फिकर चोड़ कर अपने घरवालों को बेना बताए अंजान दूसरे शहर चले गई थी रियान ने जब रिया को देखा तो वो गुस्से में था लेकिन रिया बहुत खुश थी वो एक प्यारी मुस्कान के साथ रियान को अपने तरफ बढ़ता देख रही थी तुम यहां क्या कर रही हो अचानक से क्या हो गया ऐसा क्यों अपनी जान के दुश्मन हो गई हो इतनी दूर अकेले कैसे चली आई बिना सांस लिये रियान ने शक और फिक्र भरी कई सवाल एक साथ कर दिये रिया के जहरे से मुस्कान चली गई उसने कुछ नहीं कहा कुछ सेकिन बाद रियान ने अपने माते को रियान के होंटों पर रख दिया और दोनों गले मिले रिहान ने अब कोई सवाल नहीं किया ओफिस रिसेप्शन पर एक नोट लिखा और दोनों वहां से निकल गए दोनों ने पूरा दिन साथ में गुजारा रिहान ने एक नया शहर रिया को दिखाया अगले दिन रिया वापस आगी वो ट्रेन से वापस आ रही थी उसे पिक करने के लिए उसने मुझे फोन किया मैं रियल्वे स्टेशन पर था गाड़ी आई एक डपे से रिया उतरी मैं वहे थोड़ी दूरी पर खड़ा था वो बहुत खुश थी एक खुबसूरत हसी के साथ वो दौड़ी और मुझे से लिपट गई वो गिरने वाली थी उसे मैंने संभाला वो मेरी गोद में थी और मैं उसे संभालते वे अपनी ही एक गोल चक्कर काट चुगा था अरे भाई पब्लिक प्लेस है हम रेल्वे स्टेशन पर है लो क्या कहींगे मैंने रिया से कहा मैं बहुत खुश था पैट मैं बहुत खुश हूँ एहमद उसने मुझे से कहा मैंने उसे संभाल कर आगे बढ़ने को कहा हम दोनों बाते करते वे आगे पढ़के रिया के घर पहुंच से पहुंचते उसने इतिनी सारी बाती मुझे बताई रिया इसे शहर में अपने भाय के साथ रहती थी दोनों पढ़ाई करते थे उनके माधा पिता महीने दो महीने पर उनसे मिलने आते थे मैंने रिया को उसके खर छुड़ा कैसे हो अभी? मैंने उसके भाय से पूछा वो मुझे जानता पहचानता था उसने कहा ठीक आप बताएं मैंने भी कहा ठीक खाना खाका जाएए कब भीया अभी ने खाना खाने को कहा रिया अंदर चली गई मैंने कहा बस पानी पिला दो रिया थोड़ी देर में बाहर आई हम तिनों थोड़ी देर बैठे फिर मैं वहां से रवाना हुआ वो मेरी दोस्त थी सिर्फ दोस्त और एक लड़के के साथ रिष्टे में भी मैं उसके बारे में कुछ भी नहीं सोचना चाहता था लेकिन रेलवे स्टेशन पर उसका मुझसे वैसे मिलना मेरे अंदर कुछ पैदा कर रहा था मैं बदल रहा था मेरे अंदर भी कुछ बदल रहा था रिष्टे बनाना और उसे निभाना बहुत मुश्किल होता है और दोस्ती जैसा रिश्टा संभालना और भी मुश्किल होता है मैं इस वक्त बहुत मुश्किल में था रिश्टे कच्चे धागों की तरह होते हैं कुछ दिन गुजरे रिया अब उस खुशी से बहार आ चुकी थी लेकिन अभी भी बाते पहले जैसी नहीं हो पाती थी रिया फोन लगा दी तो रिहान कभी फोन पर ही नहीं आता तो कभी थोड़ी देर बाद ही फोन बंद कर देता कभी कभी तो कई दिनों तक बाती ही नहीं होती एक दिन दोनों की बाते चल रही थी किरिया ने एक सवाल किया क्या हमारे प्यार के बीच कुछ आ गया है क्या आ गया है कहना क्या चाहती हो रिहान उचका मैं तुम्हारे फोन का अंतजार करती हूँ जब फोन करती हूँ तब तुमसे बातें नहीं हो पाती क्यों? मुझे लगता है ये सिर्फ मेरी तरफ से रह गया है रिया ने दोनों के खालात को एक किताब प्रतरा रिहान के सामने खुला क्या बखवास कर रही हो रिहान ने गुस्से में पूछा कुछ देर दोनों तरफ खामोशी रही फिर रिहान ने बाई कहकर फोन काट दिया रिया अपना फोन कान पहे लगाई रही जबकि दूसरी तरफ से फोन बंद हो चुका था वो सोच में डूबी हुई थी वो सोच रही थी कि कहीं उसे धोका तो नहीं मिल रहा क्योंकि इस रिश्टे को सिर्फ रिया नहीं संभाले रखा था वो सोच रही थी कि कहीं उसका इस्तमाल तो नहीं क्या है वो सोचते सोचते रोने लगी और फिर रोते रोते वहीं बिस्तर पर ही सो गई अब दोनों की बाते बहुत दिनों पर होती थी और वो भी जब रिया बात करने के लिए फोन लगाए वो अब बस ख्यालों में गुम रहती कॉले जाती तो उसके चहरे पर उदासी साफ नजर आती थी उस उदासी और दर्द को चुपाना भी उसके चहरे पर साफ दिख रहा था वो खुश नहीं थी मैं ये जानता था रिष्टों को संभालना कितना मुश्किल होता है न और ऐसे रिष्टे तो और भी मुश्किल होते हैं जिनका कोई नाम नहीं होता सारे रिष्टे कच्चे धागे की तरह तो होते हैं जिनको तोड़ना कोई भी मुश्किल काम नहीं होता लेकिन इन्हें सभालना बहुत जादा मुश्किल होता है वक्त गुजरता गया विया ने मुझे से पूझा कि यदि किसी रिष्टे में एक तरफ से कमी आने लगे तो दूसरी तरफ के इनसान को क्या करना चाहिए उसके सवाल ने मुझे बहुत ज़्यादा परिशान कर दिया क्यूंकि मैं उसकी परिशानी उसके चहरे और सवाल दोनों में देख सकता था और मैं उसे परिशान नहीं देखना चाहता था इसकी वजह सिर्फ गहरी दोस्ती थी या कुछ और मैं ये नहीं जानता था हमारे कॉलेज का आखरी साल भी खत्व होने वाला था लेकिन दोनों के रिश्टे अब भी उसी हाल में थे मुझे कुछ कारिक्रम में अपने कविताओं की प्रस्तुती देनी थी इस शहर में ये मेरा आखरी साल था तो शायद ये कारिक्रम और प्रस्तुती भी इस शहर में मेरी आखरी थी इसी वजह से मैंने मेरे सभी दोस्तों को इस कारिक्रम का हिस्सा बनने के लिए कहा वैसे दोस्त जो मेरी प्रस्तुती कभी नहीं देखते थे पैचे वैसे दोस्त जो मेरी प्रस्तुती कभी नहीं देखते थे मैंने रिया को भी बताया सभी ने आने की हामी भरी क्योंकि ये शायद या सच में ही आखरी कारेख्रम के प्रस्तुती थी कारे क्रम का दिन आया कुछ मेरे दोस्त पहुंचें कुछ नहीं पहुंचें लेकिन मुझे रिया का अंतजार था कारे क्रम शुरू होने बाला था लेकिन वो अभी तक यहां नहीं पहुंची थी मैंने फोन मिलाया लेकिन फोन नहीं लगा कहीं किसी खास वेक्ति का इंतजार करना भी एक बहुत अलग किसम का एहसास होता है जिसे बयान करना बहुत मुश्किल है मैं ऐसी मुश्किल खालात से गुजर रहा था मुझे ऐसा लग रहा था जैसे ये कविताएं मैंने रिया के लिए लिखी है ऐसा लगता था जैसे ये कारिकम और प्रस्तुती उसी के लिए है और जब वही इस कारिकम का हिस्सा नहीं होगी तो मेरी प्रस्तुती का कोई मतलब नहीं बचेगा मैं उसके लिए कई बार नीचे उपर करता रहा क्योंकि ये कारिकम तीसरी मंजिल पर होना तैथा कारेकरम शुरू हो गया मुझे आकर दूसरे कव्यों के साथ मंज पर बैठना पड़ा लेकिन मेरी आँखे अभी भी रिया का अनतजार कर रही थी जब मैं अपनी प्रस्तुती दे रहा था ता मैं खाली बड़ी कुछ कुर्सियों को देख रहा था मैंने प्रस्तुती खत्म की खोब तालिया बजी कारेकरम खत्म हुआ और मेरे कुछ कॉलिश के साथ पैचे कारेकरम खत्म हुआ और मेरे कुछ कॉलिश के साथी वही मौजूद थे खोब सरहाना मिली रिया नहीं आई पैचे रिया नहीं आई और नहीं उसका फोन मैं घर गया मुझे एक अजीब सी बेजानी थी सवाल थे मेरे अंदर एक उल्जन थी मैं सोने बाला था कि रिया का फोन आया हेलो कैसी हो मैंने फोन उठाते ही पूछा दूसरी तरफ रिया नहीं अभी था भया रिया का एक्सिडेंट हो गया है क्या मैंने बहुत अजरज और आशरे से पूछा कब हुआ कैसे हुआ कहा हुआ एक ही बार में मैंने कई सवाल कर दिये मैं घबड़ा गया अभी ठीक नहीं है डॉक्टर्स चेक कर रही है मैंने सोचा कि आपको बता दो मैं फॉरन ही अस्पताल के तरफ निकल गया रास्ते में मैंने रिहान को फोन लगाया लेकिन रिहान उसे फोन नहीं उठाया मैं अस्पताल पहुँचा अभी से मिला अभी के कुछ दोस्त वहां मौजूद थे उन्होंने मुझे पूरी घटना का हाल बताया वो मेरी पस्तुती देखने कारिक्रम के लिए आ रही थी तब ही ये दुरखटना हो गई ये बात सुनकर मुझे बहुत दुख लगा एक पल के लिए तो ऐसा लगा कि ये दुरखटना मेरी ही कारण हुई और हाँ ये सज भी तो है मैंने उसे बुलाया था वो मेरी पस्तुती देखने आ रही थी तब मुझे और भी अदिक परिशानी हो रही थी मैं रोना नहीं चाह रहा था लेकिन मेरी आँखें मेरा साथ नहीं दे रहे थी मेरी आँखें लाल हो गई थी उन आँखों में पानी भराया जब इनसान को रोना आए तो उसे रो लेना चाहिए मैं अस्पता से बाहर चला गया कुछ घंटों के बाद डॉक्टर्स ने एक एक करके अंदर जाने को कहा जब सब बहार आ गये तो अभी ने मुझे भी देख लेने को कहा मैं अंदर जाने से डर रहा था लेकिन रिया को अपनी आँखों से देखी बगैर मुझे सुकून नहीं आने वाला था मैं डरते डरते अंदर गया उस कम्रे की पूरी दिवारे सफेद रंग से रंगी थी कुछ मशीने लगी हुई थी वहीं एक बिस्तर पर रिया बेहोश पड़ी थी मैं धीरे से वहीं बिस्तर के पास रखी कुरसी पर बैठ गया रिया का हाथ अपने हाथों में रिया तब मेरी आँखों में फिर आंसु भराए मैं कुरसी से उठा मैंने रिया के करीब जाकर उसके माथे को चुमा जब रिहार उसके माथे को चुमता था मैंने रिया का हाथ अपने हाथ में लिए उसी बिस्तर पर बैट कर एक कवीदा पढ़ी अंधेरा रोज आता है, शमा जलाई जाती है एक परवाना उस पर मन राता है, हवार शमा को बुझाना चाहती है एक शक्स इसकी हिफाज़त करता है, परवाना शमा से जल कर मर जाता है लोग परवाने की मुहपत की दात देते हैं, जो शक्स इस शमा की हिफाज़त करता है, वक्ती दिवाना कहलाता है क्योंकि उसे उजाले की जर्वत होती है शक्स सवाल करता है परवाना शमा का दिवाना कैसे ये मुम्किन है कि वो इस शमा से अपनी भूख मिठाना चाहता हो और इसे चाहत में वो मर जाता हो शक्स शमा की हिफासत करता है, इसे जिन्दा करके अंधेरे को भगाता है, अंधेरा रोज आता है, शमा जलाई जाती है मैंने ये कविदा पढ़ी और सोच रहा था, मैं कौन हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ, और रिया का हाथ जोड़ कर बहुत तेजी से कम्बे से बाह चला गया, मैं खुद से डर रहा था, मैं खुद से ही खाफा था भला मैं ऐसा कैसे कर सकता हूँ, मैं ऐसा सोच भी नहीं सकता, लेकिन रिया को ऐसी स्थिदी में देखकर मुझे तकलीफ हो रही थी वो तकलीफ कैसी थी मैं ये सोच रहा था कि रिहान कहा है वो कैसा होगा उसे इस बारे में पता भी है की नहीं सुभा हो चुकी थी ये रात हम सब पर बहुत भारी गुजरी मैंने रिहान को फोन लगाया क्या? कब हुआ? कैसे हुआ? जब मैंने उसे बताया तब उसने भी बहुत याशर और अच्रस से पूछा तुम यहां आजाओ उसे तुम्हारी जरुट है मैंने उसके सबी सवालों का बस एक ही जवाब दिया लेकिन वो फिर कुछ ना बोला फोन बंद हो गया और कई सवालों के साथ मैं उलजन में खामोशी से अपना फोन देखता रहा दो दिनों के बाद रिया को होश आया लेकिन वो बहुत बुरी तरा घायल थी जिस वज़ा से हम अभी उससे अस्पताल से घर नहीं ले जा सकते थे हम सब वहीं खड़े थे लेकिन हम सब के बीज रिया किया कि रिहान को ढूंड रही थी वो रिहान जिसे थोड़ी भी फिक्र ना थी कि उसका कोई करीब ही अस्पताल में है उसने जब मुझे देखा तब ऐसे लगा कि वो मुझे से पूछ रही है और मैं कुछ भी नहीं कह सकता था मैं बेबस और खामोश खड़ा था रिहान का इस समय यहां नहीं होना रिया के दिल में उसके लिए प्यार कम कर रहा था तब भी एक नर्स आई और कहा आप सब यहां से बाहर चले जाए मरीज को आराम की जर्वत है आप लोगों मेंसे सिर्व कोई एक ही यहां रुख सकता है हम सब बहार आ गए और सिर्फ रिया के माँ वहां रुखी फिर हम सबी का बारी बारी से घर और अस्पताल में आना जाना लगा रहा अस्पताल में आने के पांच पे दिन रिहान का फोन मुझे आया मैंने फोन लिया और कहा कहो क्या बात है मैं यहां अस्पताल के बाहर खड़ा हूँ रिया कैसी है तुम कहा हो क्या तुम यहां क्या क्या कर रही हो मैंने तोड़ा आशरे और गुसे में उससे पूछा वहीं रुको मैं आ रहा हूँ मैं फोन कट करके अस्पताल के बाहर वाले रास्ते पर चला चलते ही वे मैं ये सोच रहा था कि सबसे पहले मैं रिहान को पीटूंगा मैं बहुत गुस्से में था लेकिन फिर रिया और उसके रिश्टे को सोच कर मैं खामोश रहा और अपने गुस्से पर काभू रखा हाँ बोरो क्या बात है यहां क्यों आई हो मैंने रिहान के सामने खड़ी होकर लेकिन अपना चेहरा दूसरी तरफ घुमा कर उससे पूछा क्या पूछ रही हो तूँ मैं यहां रिया के लिए उससे मिलने आया हूँ उसने थोड़ी भावकता से कहा मुझे हसी आगई मैंने हसते वे कहा बहुत जल्दी याद आगे फिर मैंने उससे थोड़ा गुस्से में पूछा तुम इतने दिन कहा थी जो अब तुम्हें उसकी याद और फिक्र हुई वो खामोश रहा और फिर कहा बस मुझे रिया से मिलवाओ मैंने बहुत गुस्से और जल्दबाजी में कहा रिया मर गई वो अचानक से मुझे पर लबका क्या एक बहुत तेज आवास के साथ उसने मेरे दोनों बाज़ों को जोर से जकड़ा पैच एक बहुत तेज आवास के साथ उसने मेरे दोनों बाज़ों को बहुत जोर से पकर लिया उसकी आँखों में आंसु आ गए उसने कहा नहीं ऐसा नहीं हो सकता उसके सबान लड़कडा रही थी अच्छा ठीक है शान्त हो जाओ वो पहले से बहतर है मैं देखता हूँ उससे मुलाखात करवाता हूँ मैंने कोची सेहजिस्ता के साथ और बहुत शान्त होकर उससे कहा दोनों के रिष्टे का अभी उसके घरवालों को पता नहीं था ये रिष्टा कभी इतना मजबूत हुआ ही नहीं कि वो दोनों अपने घरवालों को बताए लेकिन रिष्टा ने अभी को बता दिया था अभी सब जानता था मैंने उससे कहा तुम यही मेरे फोन का इंतजार करो और मैं अस्पताल के अंदर चला गया मैंने पहले रिष्टा के मा को रिहान चल कर रिया के पास पहुँच गया मैंने मेरे पैच मैंने मेरे कदम वहीं दर्वासे के पास रोक लिए रिहान ने रिया का हाथ पकड़ा तब रिया जाग गई वो रोने लगा मुझे माफ कर दो रिया मुझे माफ कर दो माफी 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 माणते वक्त वो रो रहा था उसने रिया का एका पेच तुम यही रुखो तब रिहान भी मेरी तरफ देख रहा था तुम लोग आराम से बात करों मैं जाए लेकर आता हूं मैंने कहा रुख जाओ चाए वाए कुछ नहीं चाहिए उसने कड़ी और गुसे वाली आवाज में कहना चाहा लेकिन दर्द में अधिक तेज आवाज में बोल नहीं पाई इसे कहो कि यहां से चला जाए रिहान के हाथों से अपना हाथ खीचते वे रिहान ने मुझसे कहा मैं उनकी बाते समझ नहीं पा रहा था इसलिए वहीं खामोश खड़ा रहा तुम ऐसा क्यों कह रही हो रिया प्लीज मुझे माफ कर दो मैंने तुम्हाएं साथ बहुत गलत किया है मैं बहुत मजबूर था इसलिए पागलो की तरह तुम्हें डाटता और बोलता रहा मुझे उनकी बाते समझ नहीं आई लेकिन डांटे नहीं और बोलने वाली बातों पर गुस्सा शरुआ गया मैंने गुस्से पर काबू पाने के लिए अपनी मुझी बांद ली लेकिन मैं वहां कुछ भी नहीं कर सका वहीं खामोश खड़ा रहा रिया रिहान से अपना चहरा फ़ेर कर वही खामोश रही रिहान थेンタ कीज से मेरी तरफ चल कर आया मेरे दोनों हाथ अपने दोनों हाथों से पकार कर बिस्टर के पास ले गया आंखों में आंसू लिये उसने कहा यार तुभी समझाओ ना बताओ इसे कि मैं इसे कितना प्यार करता हूँ तुम तो इसके सबसे अच्छे दोस्त हो तुम्हारी बात जरूर मानेंगे रिया ने आँखों में आशो लिए एक जोर की आवाज में कहा मुझे किसी की भी बात नहीं मानने तुम जाओ बस फिर अपनी आवाज हलकी करके मुझे दूसरी तरफ करके कहा जो प्यार करते हैं उनका जाओ बात और धर्म से कोई वास्ता नहीं होता मैं क्या कर सकता हूँ यार मैं तो तुम लोगों के सारी बाते समझ ही नहीं पा रहा हूँ मैंने रियान से कहा फिर उसने उन दोनों की बीच की कुछ बाती बताई बस पांच दिन पहले की बात उसने बताया मैंने रिया को मिलने के लिए इसे उसी पार्क में बुलाया जहां हम पहली बार मिले थे इसने आने का वादा किया लेकिन फिर इसने कहा कि हम सबसे पहले तुम्हारी प्रस्तुती देखने चलेंगे फिर इसने कहा कि हम सबसे पहले तुम्हारी प्रस्तुती देखने चलेंगे मैंने कहा ठीक है मैंने अपनी शादी के बाद अपने ममी पापा से की थी लेकिन रिया के हिंदू होने के कारण लेकिन रिया के हिंदू होने के कारण उन्होंने साफ साफ मना कर दिया वो डर गए थे, मैं डर गया था इसलब जिहाद से मैं जिहादी नहीं हूँ, मैं तो सच्चा मुसल्मान भी नहीं हूँ मैं तो हर रोज का पांच वक्त का नमास तक नहीं पड़ता मैं क्या जिहाद करूँगा आकिर हम सब एक समाज में रहते हैं और जो ऐसी नई शब्दावली बनी है जिसका मतलब लोग इसे निकाल रहे हैं जैसे अलब संक्रिक समुदाय के युवा पुरुश वर्ग बहुत संक्रिक समुदाय के स्थियों को बहला फुसला कर प्रिम जाल में फसाते हैं और शादी करके धर्म परिवर्तन करवाते हैं और इसी से बहुत संक्रिक समुदाय को नीजा दिखा कर अच्छी खासी बेज़ती भी करवा देते हैं जिसका विरोध करने के लिए बहुत संख्यक या अलब संख्यक समुधाय के युवा पीड़ी को अगर किसी की जान लेनी पड़ी तो कुरेज नहीं करेंगे अब भला तुम ही बताओ के कौन से माता पिता कौन सी मा है जो अपने बेटे को मौत के मुँँ में धके लेगी वो डर गए थे भाई और मैं भी मैंने घर पर सभी को समझाने की बहुत कोशिश की लेकिन घर पर बहुत परिशानी हो गई घर का महौल पूरी तरह से बिगड़ गया बापा ने कहा कि अगर तुम रिया से शाधी करना चाहते हो तो अपनी मा और मेरे लिए फातिहा पढ़ लेना और हम भी समझ लेंगे कि हमारा बेटा मर गया मैं बहुत उल्चन में था मैं मेरे पापा मैं मेरे मापापा को जीते जी नहीं मार सकता था इसलिए मैंने रिया और मापापा में मापापा को चुना ये सारी बाती हो रही थी कि रिया रोई जा रही थी मैंने रिया को चुप कराना चाहा रिया ने कहा मेरे लिए भी आसान नहीं था और मेरे ममें पापा भी धार्मिक है लेकिन मुझे खुद और इसके साथ पर भरोसा था कि मैं सभी को मना लूँगी लेकिन जब इसने और पिर रिया चुप हुगई, मैंने रियान की तरब देखा, उसने कहा, मैं यही बाते समझाने के लिए तो मिला था, मैं उस समय ये रिश्टा खत्म करना चाहता था, इसले बियाना चूप हूंप एक मुझे नहीं छोड़ेगी ये सब रिहान जल्दी चल्दी बता रहा था फिर चुप हुआ फिर थोड़ी हलकी आवाज में कहा इसलिए मैंने इसे कहा कि मैंने इसका अस्तवाल किया ये सब रिहान ने कहा कि रिया फिर से रोने लगी रिहान डिया के पास किया और फिसे माफी माँखनी लगा उसने कहा मैं जानता हू, मैंने बहुत बुरा किया मुझे से गलती हो गई, मुझे माफ़ कर दू मुझे मेरी गलती को ठीक करने का एक मौका दो और इसकी कुमल सी खतेलियों में अपना चेहरा रख दिया ये गलती नहीं तुमने गुना किया है मैंने कहा वो दोनों मेरी तरफ देखने लगे मैं खामोश हो गया कुछ चोट शरीर पर लगते हैं और कुछ दिल पर शरीर के चोट तो जल्दी भर जाते हैं जो कि रिया के शरी की जख म भर रहे थे लेकिन दिल पर लगा जख म अतनी आसानी से नहीं भरता बलकि यह समझ लीजिये कि भरता ही नहीं रिया ने रिहान से विंती की थी किस रिष्टे को दोनों मिलकर सभालेंगे उन्हें समझना होगा यह रिष्टा मुश्किल है लेकिन नामुम्किन नहीं लेकिन उस समय रिहान अलगी सोच में था और कैसी भी ये रिष्टा खत्म करना चाहता था क्योंकि वो अपने परिवार को नहीं छोड़ना चाहता था रिया भी अपनी फैमली के साथ रहना चाहती थी लेकिं इन सभी परिशानियों से निकलने के लिए वो थोड़ा समय और रियान का साथ चाहती थी और रियान देने से मना कर रहा था वहां से रोती वे रिया निकली वो सारी बातें सोच रही थी वो सारी बातें उसके दिमाग में चल रही थी जिसका नतीजा यह हुआ कि वो भी अस्पताल में पड़ी है वो तूट चुकी थी बिखर चुकी थी या ये समझ लीजिए कि एक पेड़ से पत्ता तूट का जमीन पर बिखर चुका था जिसे अब फिर से उस पेड़ पर लगाया नहीं जा सकता रिहान ने बताया उसके पता ने ब्लैक मेल करके ये रिश्टा खत्म करवाया था क्यूंकि वो एक ऐसी लड़की से उसके शादी करवाना चाहते थे जिससे उनकी बिजनस में फाइदा हो जहां रिहान को ना ही लड़की पसंद आई और ना ही उससे जुड़ा हुआ कुछ जब उसने पैच तब उसने रिया को मिस किया और सब छोड़ कर यहां आ गया रिया ने कह दिया कि वो पेट से तूट चुकी पत्ती है जिसे फिर से जोड़ना नामुम्किन है उसने कहा मैं तुमसे प्यार करती हूँ मैं तुमसे कभी प्यार करती थी अब नहीं करती चले जाओ बहुत गुसे में चला कर बोली जिस वजह से कोई मशीन आवास करने लगी उसकी सांसे लंबी होने लगी मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था मैं दोड़ कर डॉक्टर्स को बुलाने चला गया जब हम आए रिया लंबी सांसे ले रही थी मशीने चला रही थी और रियान सुन वहीं खड़ा था डॉक्टर्स ने हमें बाहर निकाल दिया और कुछ समय के बाद यह सब शान्त हुआ रिया बेहोश थी हम कमरे में थे डॉक्टर्स ने बताया कि मरीज को परिशान ना किया जाए उसे आराम करने दिया जाए और कुछ ऐसा किया जाए जिससे वो खुश हो नहीं तो उसकी जान को भी खत्रा हो सकता है अब क्या करू मैं रिया ने मुझसे असवाल किया और बिस्तर के पास वही बैठ गया मैंने फिर से मेरी वही कविता पड़ी अंधेरा रोज आता है शमान जलाई जाती है रिया ने सिर उपपर उठाया क्योंकि मैं खड़ा था मुझे कुछ समझ नहीं आया उसने मुझसे कहा मैंने कहा तुम इसकविता के परवाने हो जो शमा पर मनराते मनराते जल चुका है मर चुका है एक शक्स है जो शमा की हिफाज़त करता है वो फटी आँखों से मेरी तरफ देखता रहा रिया बेहोश बिस्तर पर पड़ी रही कमरा खामोश हो गया रिया को मेरे प्रेम का पता नहीं चला रियान मेरे प्रेम को समझ चुका था प्रेम लिखना जितना आसान है इतना ही मुझकिल है निभाना मैं आगे बड़ा रिया बेहोश थी डॉक्टर जा चुके थे रिया के कोमल हाथ मेरे खाथ में लिए एक हाथ से उसका सिर सहलाया और एक कविता पढ़ी तुम्हारे लिए वो शब दिया उस वाक्य को आज तक लिख नहीं पाया जिसमें मैं लिख सकूं की कितना प्रेम और करूना भरा है मेरे हिर्दे में तुम्हारे लिए तो ये थी रेल्वे स्टेशन की कुर्सी कहानी संग्रह से रिया और रेहान जल्द हासिर होंगी लेकर एक और कहानी तपक सुनते रहे हैं बुकाडियो